नमस्कार मैं लच्वी पांडे मेरे चैनल पर आप सभी का स्वागत है आसा करती हूँ कि आप लोग अपने घर में सेफ हैं माज जरूर पहने और वेक्सिलेशन जरूर करवाएं मैं आप लोगों के साथ एक बास सेर करना चाहती हूँ यूटी पे हम लोगों ने एक मिलियन प केरे पास बहुत सारे मेंसे जाएं इसलिए इस वीडियो में बड़ा टेडी-बियर बनाना सिखा रही हूं कि हमारे पास तीन अपडेट है पहला अगर ड्राप मंगाना चाहते हैं तो मेल दुआरा मंग मा सकते हैं इसकी सारी जानकारी मैंने नीचे बोक्स में डाल दी है आप इसे पढ़ लें दूसरी बात हमारे पास बहुत सा स्वप्ट वाइस का उड़र आया इसलिए मैं नया वेवसाइट लॉंच कर रही हूं एक दो हपते के बाद आप एक बार हमारा वेवसाइट जरू चेक करें तीसरी बात है कि बहुत लोगों स्वप्ट वाइस का पार् लागते हैं अब सीजर इसकेच कि खिलोना कांखनाक के सुई धागा के कॉटन के चैनीज भरवाला और साधा कपड़ा है अब हम कपड़े को उल्टा करके फैला देंगे और उस पर ड्राप स्केच करेंगे कपड़े का बाल नीचे गिरा होना चाहिए ड्राप मेरो का निसान है या ध्यान देने के बाद है कि जिधर कपड़े का बाल गिरा हो उधर ये रो का निसान होना चाहिए अब हम सारे ड्राप को जल्दी जल्दी स्केज कर लेते हैं ड्राप स्केज होने के बाद मैं आपको बताऊंगी कौन सा पार्ट कहां जुड़ेगा इसलिए आप वीडियो को लाश्ट तक देखें अब हम पाट को कट कर लेते हैं इसे छोटे सीजर से ही कटिंग करें यूगरें बड़े सीजर से काटने से इसका बाल कट जाएगा यह आगे का पाद है एई दोनों पैर है यह दोनों हाथ है यहां जूटेगा और यह आगे का प्हेश है यह तीन पाद मैं है जहां जूटेंगा बीच में Man यह उपर कान है यह दोनों साइट कान जुटेगा अब इसको टाका लगाने के लिए अब इस कोने से पकड़के उस कोने तक टाका लगा देंगे फिर बाद में सिलाई करेंगे यह पीछे का बोड़ी पाथ है यहाथ है दोनों यह सीर है पीछे का और पीछे का यह बोड़ी है अब इसको यहाँ से यहाँ पकड़के हम टाका लगाएंगे यहाँ से यहाँ टाका लगाएंगे इसमें जो साधा कपड़ा हम कटिंग करेंगे वो पैर के आगे और मुह में लगाएंगे पहले हम टाका लगाएंगे इसके जॉइंट जॉइंट पर फिर इसमें फैनल सिला ही करेंगे अब इस सिलकर तयार हो गया है कौन सा पार्ट कहां जोड़ी हूँ मैं ड्राप को रखके आपको बता रही हूँ आप चाहे तो वीडियो को पॉस्ट करके देख सकते हैं मैं इसे छोटा करने के लिए जल्दी जल्दी कर दी हूँ अब हम इसमें आख और नाक लगाएंगे आख नाक लगाने के लिए मार्किंग करेंगे यह नाक से एक सेंटिम्टर के दूरी पर आख होना चाहिए आप अपने अंदाज से भी लगा सकते हैं मार्किंग करके छोटी कैची से इसमें होल करके और इसमें आख नाक सेट कर देंगे आख नाक सेट करने के बाद इसे सीधा कर लेंगे और इसमें अब रूई भर देंगे अब इसमें रूई भर कर पीछे के खूले हुए हिस्चे को सील देंगे अब आपका टेड़ी वियर हो जाएगा तो याद इसे चैनिज भर वाले कपड़े में बनाए अच्छा बनेगा आप इसे किसी को गिप्ट दे या बच्चे को खेलने के लिए दे मेरा वीडियो आपको पसंद आया तो मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूले अगर कुछ पूछना हो तो कॉमेंट बक्स में पूछें